Welcome back to our channel Kapoor GuruCool. तो आज बहुत समय बाद vocab की क्लास हो रही है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज की vocab की क्लास शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है स्टम्बल। अब स्टम्बल से सिमिलर साउंड करता हुआ एक वर्ड याद आएगा हमें, डम्बल। अब जिम में डम्बल यूज़ करके उसको वापस प्रॉपर प्लेस पे नहीं रखोगे तो किसी का पैर उस पर पड़ेगा और वो लड़खड़ा के गिर जाएगा। तो बस यही ट्रिक है। स्टम्बल से याद आएगा डम्बल। जिम में डम्बल यूज़ करने के बाद उसको उसकी सही जगह पर नहीं रखोगे तो किसी का पैर लगेगा और वो लड़खड़ा के गिर जाएगा। तो स्टम्बल का क्या मतलब है? लड़खड़ाना। चलिए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है एनकम्बर। अब एनकम्बर में से क्या निकलेगा? कम नंबर। English में कम नंबर आपके सिलेक्शन में बाधा डाल सकते हैं, ध्यान रखना है इस चीज़ को। ये ट्रिक भी है और सच्चाई भी है, तो English पे पूरा फोकस करो। चलिए देखते हैं। एनकम्बर से निकलेगा कम नंबर और English में कम नंबर आपके सिलेक्शन में बाधा डाल सकते हैं। तो एनकम्बर का क्या मतलब है? ऑब्स्ट्रक्ट या फिर बाधा डालना। चलिए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है एनकोमियम। अब एनकोमियम से सिमिलर साउंड करता हुआ वर्ड निकलेगा इनकम। अब अगर आपकी इनकम ज़्यादा होगी तो हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा, आपकी प्रेस करेगा, आपकी प्रशंसा करेगा। तो बस यही ट्रिक है। एनकोमियम से निकलेगा इनकम और अगर आपकी इनकम ज़्यादा होगी तो हर कोई आपकी प्रशंसा करेगा, आपकी प्रेस करेगा, आपकी तारीफ़ करेगा। तो एनकोमियम का क्या मतलब है? प्रशंसा करना या फिर प्रेज। अच्छा, एक और ज़रूरी बात जिसके बारे में आपसे बात करना चाह रही थी, मेरे पास इंस्टाग्राम पे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि मैम हमें ऐसी अच्छी बुक्स के बारे में बताओ जिसमें हमारे को SSC, RRB, defence, banking के लिए अलग अलग बुक्स ना लेनी पड़े। तो मैं आज आपको ऐसी अच्छी बुक्स के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले English की ये बुक, इसमें आपको सारे असेंशियल टॉपिक्स और टाइप्स कवर्ड मिलेंगे। इसमें 5000 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस हैं, मतलब बेसिक से एडवांस लेवल तक हर वैरायटी के क्वेश्चंस मिल जाएंगे विद एक्सप्लेनेशन, वो भी बिल्कुल आसान लैंग्वेज में। इसमें डिस्क्रिप्टिव का सेक्शन भी है, इसलिए आपको डिस्क्रिप्टिव के लिए अलग से कोई बुक लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे ही दिशा पब्लिकेशन की क्वांट और Reasoning की बुक्स भी हैं, इसमें आपको काफी सारे शॉर्टकट ट्रिक्स भी मिल जाएंगे। इसमें लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का भी अच्छा कलेक्शन है। Reasoning वाली बुक में वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिकल Reasoning तीनों ही कवर्ड हैं, तो यहाँ भी आपको अलग अलग बुक्स नहीं लेनी पड़ेंगी। GK की जो ये बुक है इसमें भी काफी सारे flow charts, tables, diagrams use कर रखे हैं जिससे समझने में काफी आसानी होती है। इस बुक के साथ आपको लगभग 30 घंटे का फ्री ई कोर्स भी मिल जाएगा। इन सभी बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देखने के कोई पैसे नहीं है, देख जरूर लेना, लेना ना लेना आपकी मर्जी है। बाकी मुझे ये बुक्स काफी अच्छी लगी। आइए देखिए हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है गैरुलस। अब गैरुलस से क्या निकलेगा?
गैर लोग। जो टॉकेटिव बातूनी लोग होते हैं वो गैर लोगों से भी बात कर लेते हैं। बस इसी सेंटेंस में ट्रिक है। गैरुलस से याद आएगा गैर लोग, जो टॉकेटिव बातूनी लोग होते हैं वो गैर लोगों से भी बात कर लेते हैं। तो गैरुलस का क्या मतलब है? टॉकेटिव बातूनी। आइए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है रफल। अब रफल से सिमिलर साउंड करता हुआ वर्ड है हमारे पास शफल। शफल करना तो पता है ना। अब आप ताश की नई गड्डी लेकर आए मार्केट से, तो उसके बाद घर आके आपने उसे शफल कर दिया, तो उसका जो ऑर्डर था वो ख़राब हो गया, वो डिसअरेंज हो गए, डिसऑर्डर हो गए। तो बस यही ट्रिक है। रफल से सिमिलर साउंड करता हुआ वर्ड याद आएगा शफल, और आप ताश की नई गड्डी मार्केट से लेकर आए हो और आपने आकर उसको शफल कर दिया, उसका जो ऑर्डर था वो ख़राब हो गया, वो डिसऑर्डर हो गए, डिसअरेंज हो गए। तो रफल का क्या मतलब होगा? डिसअरेंज या फिर डिसऑर्डर। आइए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है स्ट्रेन। अब स्ट्रेन वर्ड से ही एक वर्ड निकलेगा ट्रेन। अब भाई अगर आपने ट्रैवल करना है और ट्रेन की जगह कार से ट्रैवल कर रहे हो तो आपको कितना ज़्यादा स्ट्रेस होगा, कितनी टेंशन होगी। ट्रैफिक को देखो, रोड पे ध्यान दो, ये देखो वो देखो, बिल्कुल स्ट्रेस हो जाएगा आपको। लेकिन वहीं अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करते हो तो कोई टेंशन नहीं, कोई स्ट्रेस नहीं, अपना खाते पीते मौत से जाओगे। तो बस यही ट्रिक है। स्ट्रेन से निकलेगा ट्रेन। अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करोगे तो बिल्कुल स्ट्रेस फ्री, बिल्कुल एंजॉय करते हुए जाओगे, कोई टेंशन नहीं है, कोई तनाव नहीं है। लेकिन वहीं अगर आप गाड़ी चला के जा रहे हो, कार ट्रैवल, कार से ट्रैवल कर रहे हो, मतलब गाड़ी ड्राइव कर रहे हो, तो रोड पे ध्यान देना है, ट्रैफिक देखना है, इधर उधर सब कुछ, हर चीज़ ध्यान रखनी है, स्ट्रेस टेंशन सब कुछ। तो बस इसी ट्रिक से आपको पता चल जाएगा स्ट्रेन का मतलब। स्ट्रेन का क्या मतलब है? तनाव, स्ट्रेस, टेंशन। आइए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है प्रीन। अब प्रीन वर्ड से सिमिलर सा एक वर्ड मिलेगा हमें प्रिंस। अब जो राजा होता है उसकी जो रानी होती है वो अपने आप को राजा के लिए सजाती है, संवारती है, ग्रूम करती है। तो बस यही ट्रिक है। तो प्रिंस याद आएगा प्रिंस, और जो प्रिंसेस होती है, जो रानी होती है, वो अपने आप को राजा के लिए सजाती है, संवारती है, अपने आप को ग्रूम करती है। ये तो होगी ट्रिक नंबर वन। अब इसकी एक और ट्रिक भी हो सकती है, वो क्या है देखेंगे। ट्रिक नंबर टू है, ग्रूम से हमें याद आएगा ब्राइड ग्रूम, यानी कि दूल्हा। अब जो दूल्हा होता है उसकी जो दुल्हन होती है वो भी उसको, वो अपने आप को दूल्हे के लिए सजाती है, संवारती है, उसके लिए तैयार होती है, ग्रूम करती है अपने आप को। तो बस यही ट्रिक है।
प्रीन के मतलब में ही छुपा हुआ है, ग्रूम से याद आएगा ब्राइड ग्रूम, और जो ब्राइड ग्रूम यानी कि दूल्हा, दूल्हे की जो दुल्हन होती है वो अपने आप को दूल्हे के लिए सजाती है, संवारती है, अपने आप को ग्रूम करती है। तो बस ये दो ट्रिक से आपको पता चल जाएगा प्रीन का मतलब। प्रीन का क्या मतलब है? ग्रूम या फिर क्लीन, या फिर हिंदी में खुद को संवारना या सजाना। आइए देखते हैं क्या वर्ड है हमारे पास। हमारे पास वर्ड है फोइबल। अब फोइबल से सिमिलर साउंड करते हुए दो वर्ड्स निकलेंगे, कोई बल, बल मतलब ताकत। अब जिसके पास कोई बल नहीं है, कोई ताकत नहीं है, वो उसकी क्या दिखा रहा है? उसकी वीकनेस दिखा रहा है। तो बस यही ट्रिक है। फोई बल से याद आएगा कोई बल, और जिसके पास कोई बल नहीं है उसकी वो क्या दिखा रहा है? वीकनेस दिखा रहा है, उसके चरित्र की दुर्बलता दिखा रहा है। तो बस फोइबल का क्या मतलब होगा? वीकनेस या फिर चरित्र की दुर्बलता। आइए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है डीफ्रे। अब डीफ्रे वर्ड से सिमिलर साउंड करता हुआ वर्ड निकलेगा पे। पे यानी पैसे देना। उसने पैसे देकर पे करके मामले को सेटल कर लिया या मामले को क्लियर कर लिया, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि उसने पे करके पैसे देकर हिसाब चुका दिया या फिर हिसाब कर लिया। ठीक है, ये दोनों ही ट्रिक्स बहुत इजी हैं, बहुत आसानी से आपको डीफ्रे का मतलब समझ में आ जाएगा। तो डीफ्रे से सिमिलर साउंड करता हुआ याद आएगा पे, पे यानी पैसे देना, उसने पैसे देकर हिसाब चुका लिया या मामले को सेटल कर लिया या मामले को क्लियर कर लिया। तो डिफरे का क्या मतलब होगा? हिसाब करना, हिसाब चुकाना, सेटल या फिर क्लियर। चलिए देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। हमारे पास वर्ड है फिटफुल। अब फिटफुल में से दो वर्ड्स निकलेंगे, फुली फिट। अब जो लोग इरेगुलर हैं, अनसेटल्ड हैं, वो कभी भी फुली फिट नहीं हो पाएंगे। तो बस इसी सेंटेंस में ट्रिक है। फिटफुल से निकलेगा फुली फिट। जो इरेगुलर या अनसेटल्ड लोग हैं वो कभी भी फुली फिट नहीं हो पाएंगे। तो फिटफुल का क्या मतलब है? इरेगुलर, अनसेटल्ड। आई होप आपको आज की vocab की क्लास के सभी वर्ड समझ में आ गए होंगे। कोई भी डाउट हो, कुछ भी समझ में ना आ रहा हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी यहाँ पर आ रही होगी। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। और जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, पढ़ते रहो, घबराना बिल्कुल नहीं है, मेहनत करते रहो, सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा।